Hello friends, welcome to our channel. Friends, जैसा कि आप जानते हैं कि पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था चुकंदर के बेनिफिट्स, क्या-क्या फ़ायदे होते हैं चुकंदर के, किस तरीके से चुकंदर से ब्लड इंक्रीज़ होता है और थकान कमज़ोरी नहीं होती है और विटामिन्स मिलते हैं। और इसका टेस्ट अगर आपको पसंद नहीं हो तो आप इसको किस तरीके से डिफरेंट वेराइटीज़ के खानों में यूज़ कर सकते हैं। तो हमने आपको पिछली वीडियो में ये सब बताया था, चार डिशेस बताई थी और उसके पहले भी हमने आपको बताया था कि कैसे आप चुकंदर का हलवा बना सकते हैं। वो सारी वीडियोस भी आप देख सकते हैं और हेल्दी रह सकते हैं, क्योंकि टेस्टी के साथ हेल्दी कहीं नहीं मिलता है। पर यहाँ पर मैं आपको टेस्टी और टेस्टी तो नहीं पर हेल्दी ज़रूर बताऊँगी। फैशनेबल भी रहना है और हेल्दी भी रहना है, तो किस तरीके से आप चुकंदर के छिलकों का यूज़ कर सकते हैं। जैसे लास्ट वीडियो में मैंने कमिट किया था कि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि चुकंदर के छिलकों का हम किस तरीके से यूज़ करेंगे, उन्हें फेंकना नहीं है। तो इस वीडियो में बस मैं आपको वही बताने वाली हूँ। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं ना, सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिए और जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हैं वीडियो शेयर कर दीजिए, क्योंकि फैशनेबल रहना तो हर कोई चाहता है, बट उसके साथ हेल्दी रहना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसीलिए ये वीडियो जो है बहुत काम की है, प्लीज़ फटाफट शेयर कर दीजिए। अब मैं आपको बताती हूँ, जो चुकंदर के छिलके होते हैं उन्हें हमें फेंकना नहीं है, उनको हमें कड़ी धूप में अच्छे एक से दो दिन की धूप में अच्छे से सुखाना है। सुखाने के बाद वो जो छिलके हैं वो ड्राई हो जाते हैं, कड़क हो जाते हैं, तो उन्हें हमें मिक्सर में पीसना है। मिक्सी में हम बिना पानी के पीसेंगे, सूखा पीसना है हमें, पूरा ड्राई इस तरीके से देखिए। और ये थोड़ा दरदरा रहता है, तो ये दरदरा रहता है इसलिए इसका भी हम उपाय निकालते हैं। तो हमें इसे छान लेना है अच्छे कपड़े से। इस तरीके का आप कपड़ा लेकर और उसे छान सकते हैं। छानने के बाद आप देखेंगे कितना बारीक पाउडर बन गया है, बहुत ही चिकना पाउडर है ये। तो ये जो है हमारा चुकंदर का Alta जो है तैयार हो जाता है, जो हमने चुकंदर के छिलके से बनाया है। तो ये पूरी पैसा वसूल वीडियो है आप लोगों के लिए, जिसमें क्योंकि मार्केट का Alta अगर आप लेके आते हैं तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती है, केमिकल्स मिले रहते हैं, ईचिंग वगैरह होती है। और क्या होता है, इंडियन लोग जो रहते हैं, गर्ल्स हुई, वुमेंस हुई, सबको बहुत ही अच्छा लगता है Festival पे ये सब लगाना। तो आप करवा चौथ पे लगा सकते हैं, दिवाली पे लगा सकते हैं, और जिस भी Festival में ट्रेंड होता है वहाँ तो आप लगाते ही हैं Alta. और आप देख सकते हैं इस तरीके से अच्छा सा बारीक सा Alta बना लिया हमने, जो एकदम चिकना है, लगाने में भी आपको बहुत मज़ा आएगा। और ज़ीरो साइड इफ़ेक्ट, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, क्योंकि मार्केट का जो केमिकल युक्त रहता है उससे आपकी स्किन में एलर्जी हो सकती है, जलन हो सकती है और साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो यहाँ पे आपको नेचुरल तरीके से पूरे अपना ब्यूटी आप थिन अप कर सकते हैं। तो देखिए इसमें क्या है, थोड़ा सा पाउडर लिया है हमने अल्ते का और उसमें थोड़ा सा पानी मिलाया है, ठीक है। आप ये इसको स्टोर करके रख सकते हैं अल्ते के पाउडर को, ताकि आपको जब भी ज़रूरत हो, कोई भी Festival आए तो आप थोड़ा-थोड़ा निकाल के उसमें थोड़ा सा पानी मिलाकर रुई की हेल्प से इस तरीके से हाथ पैर पे लगा सकते हैं। देखिए कितना ब्यूटीफुल दिखता है, क्योंकि ये जो Alta होता है ये हमारा ट्रेंड होता है, माता जी भी यही लगाते थे। आपने देखा होगा बहुत सारी माता जी की तस्वीर में वहाँ पे भी Alta ही लगता था। तो ये जो सारी चीज़ें होती हैं ना, ये आप लोगों के लिए बहुत ही लाभदायी है। तो देखा आपने कि किस तरीके से हमने चुकंदर के छिलकों का भी पूरा यूज़ कर लिया। तो चुकंदर का कुछ भी नहीं छोड़ा है हमने, सब कुछ पूरा पैसा वसूल हो चुका है। तो आप चुकंदर के साथ हेल्दी भी रह सकते हैं और ये Alta लगाएंगे तो ब्यूटीफुल और हेल्दी दोनों का कॉम्बिनेशन भी हो गया है। तो आप बस स्वस्थ रहिए और फैशनेबल रहिए हमारे चैनल के द्वारा, और हमारे चैनल पे बने रहें हमेशा। और हाँ, don't forget to like, share and subscribe. Thanks for watching. Stay connected with us.